तो फ्रेंट वेलकम टू उनलाइन फ्री इस्टडी फ्रेंट इसके आपको बता इस वीडियो हम देखने वाले लास्ट इक्स मन्त का करेंट एफ है जो की इंपॉर्टन रहेगा आपके एक्जाम के लिए और इससे पहला जो है पार्ट वन कहीं या फिर पहली वीडियो जो र मतलब आपने इनको देखा होगा इनको किया होगा इन एमस्कीज को तो उन्हीं को करेंगे और थोड़ सा डीपली नौलइज लेंगे तोकि एक्जाम में आपसे जो है एमस्कीजी पूछेगा लेकिन आपके तरीके आपका टेस्ट है जो की शिक्स मंत लास्स का जो हम से उनको हम रिप्तर करें वाले हैं यहां पर ठील है इसके बाद जो है और भी जो मंत हैं उनको भी हम करने वाले यह Gelman को कि एक किस देश ने S.A.W.F. Under 18 Football Championship 2019 जीती तो चलिए बताईएगा क्या है इस कोशिन का अंसर S.A.W.F. का मतलब है South Asian Football Federation जो है कब किस ने जीता इस कोशिन का अंसर करने को इस करिएगा क्या होगा कोशिन का अंसर नहां पर होगा कोशिन का अंसर इंडिया ठीक है इंडिया ने यह जीता Under 18 में Under 18 Football Championship जीती और किस से जीती है यह जीती है बंगलादेश को हराया है इंडिया ने अगे बढ़ेंगे अगला कोशिन है नीतिया जोग द्वारा जारी किये गए स्कूल सिक्छा गुडवक्ता सुचकांग मैं निम्लेकित में से कौन सा राज्य सीर्स पर रहा है कौन सा राज्य सीर्स पर रहा है आपके पास है कमेंट करेंगे कोशिन करिएगा इस वीडियो में जितने भी कोशिन मैं आता रहा हूँ यह सारे इंपॉर्टन है अगर हम बात करें सबसे आखरी में जो प्रदेश आय पहले नंबर पे कौन था के रल था ठीक है कौन था के रल ऑप्शिन नंबर यहां पर डी आएगा आगे बढ़ेंगे अगला कोशन देखिए रक्षा अनुशंदान और विकास संगठन ने निमलेकित में से किस प्रक्षेपन केंद्र से ब्रह्मो सूपर सौनिक क्रूज में सा ब्रह्मोस को उसको उसका जो है आपको वह बताना है कि कहां से किया गया किस अनुशंदान से किया गया तो यहां पर सतीज धमन है ऑके स्पेस लेफटिन सेंटर जो आहमदाबाद में है चान्दी पूर टेस्ट रहें जो बाली बालाश्वर में है और बिक्रम सारभाई अं पर सतानी कहां से जो है इसको लॉंच किया गया थे इसको जो है इसको इसको संस्क्राइब चलिए आंसर दीजेगा कमेंट करेंगे देखेंड बहुत इंपॉर्टन है आपको यह बताओगा ब्रह्मपुत्र और मुस्क्वा मुस्क्वा जो की रश्या की नदी है दोनों की नदियों के नाम से जो है इसको ब्रहमोस सूपर सॉनिक जो है मिसाइल को बनाया गया है वालो इसका नाम रखा गया है ठीक है और अशिया और इंडिया का जो जॉइंट करकर इन्होंने यह बनाया है चलिए आंसर दीजेगा कमेंट करेंगा यह 290 कि 90 किलोमीटर की जो है र लासर से इसको प्रक्षेबित किया गया आगे देखेंगे अगला कोशिन क्या है कोशिन नमंबर देखी इसका option में लगा देता हूं कई वार केते हैं अपर option लगा मेंगा c ओई और देखेंगे नवी लेकत में से किस कंपनी ने किम्पनी ने क्लो क्लाइमीट नूट्रल ना स्रिणी में प्रतिष्टित संयक्तुराष्ट ग्लोबल क्लाइमिट एक्षिन अवार्ड स्रेक्षिन अवार्ड जो है उसमें जीता है तो किसने जीता है यह वार्ड चलिए आंसर दीजेगा यह बहुत इंपॉर्ट कोईशन है इंटरनेशनल देखें क्लाइमिट नूट्रल ऐट जो है वह जीता इंफोसес ने ठीक है किस न जीता है इंफोसस न शॉरी औ eldest बहुत बढ़ में पर भी सास्त्री गायक सास्त्री गायक पंडित जस्राज की नाम पर इस्काणाम रखा है उसुका नाम रखा है उसका नाम जोर्ग invok को यह वताना है यानि कि international astronomical union जो है उसका मुख्याल है वो कहां पर है तो option है आपके पर कहां पर है यह answer दीना है comment करना है बहुत important question है देखिए यस राज जो थे पंडित यस राज की नाम पर जो है इस एस्ट्राइट का नाम रखा गया इस एस्ट्राइट जो एस्ट्राइट आपकर पूछ लिए जाए किसके मद में है क्योंकि important है तो यह मार्स और जूपिटर की मद में पाया गया ठीक है अगर बात करें यह जो है ए आई यू के present की तो इवान-वान डस क्यो डस होक टीके डस होक इनका नाम है इनका जो है मुख्याले जो है अभी तरग आपने और सत्र दे गया हुआ तो मुख्याल था थारग इस chef's किस तारिक को मनाया जाता है दिश्वी हिर्दयद्धिवस किस तारिक को मनाया जाता है बहुत हीinkुअ कोशन है इस क्ये तें तo helps discourage आपसे फूचिए सकती है तो माई हाट यॉइ फार ठीक है क्या थी माई heart ठीक है okay and your heart ठीक है your heart यह इसका जो था theme थी साल की my heart your heart और इसका answer क्या रहेगा यह होता है 29 September को कम मना जाता है 29 September को option number D आगे बढ़ेंगे इनिमिलेकित में से किसे अगले दो बर्शों के लिए अंतर रास्टी अंडा आयोग आई इसी इंटरनेशनल एक कमिशन चेर्मेन जो है या अध्यक्ष के रूप में निक्त किया गया किसको किया गया अगले दो शाल के लिए बहुत अच्छा कोशन है इंपॉर्टन है कभी कभी ऐसे कोशन जो आते हैं कमिंट करेंगे यहां पर क्या होगा आफशिये आ अनसर कहा रहेगा चलिये अनसर इ हकिस केंद्री बैंक की 550 ज्रینتी पर इस मारक सिक्का जारी किया है इस मारक सिक्का जारी किया है बहुत अच्छा कोशन इंपॉर्टन कोशन है पर आइस आतेsesच किया बैंक है तो यह बैंक कौन सा है नेपाल रास्टर बैंक नेपाल रास्टर बैंक ने ऐसा किया है पांसपजास भी जैनती थी पांसपजास जैनती पर यह इनने ऐसा किया है नेपाल रास्टर बैंक है गवर्नर की बात करें तो चिरन जी भी नेपाल इनका नाम है इंडियन एम मैजडर की बात करें जो कि की नेपाल में है तो वह मंजीव सिंह पूरी अभी आगर बात करें अभी देखिए एक जो आ पर भुपि भी लिखी गई तो गर बुक की बात कर जो भी है Shik Heritage Av Naval सिख हरिटेज आप नेपाल इसका नाम है बुक का और बात कर अगर आपको यह रिटर्न किस ने किया किस के दौरा लिखके ही तो आपको फ्रेंट बहुत सारी चीह दिये होंगी ऑप्शन चार होंगे विसे उसमें से एक इंडियन इंडियन मस्वांगे आप लगाएंगे तो इंडियन मस्वांट में आंसर रहेंगा नेपाल रास्ट बैंक ने जोए पांस पर सिक का नम इसको बनाया ठीक है आगे चलेंगे जारी किया सुद्थ आगी चलेंगे कोशिन 9 ही यह वियरपोर्ट काउंसल इंटरनेशनल द्वारा किये गए बार्शिक हाईवे अड़ा सेवा गुडबक्ता सर्वेक्षन के अनुसार भारत के निमलेकित में से किस हवाय अड़े को यातियों को दी गई सेवाओं के संदर में सर्व श्रेष्ट कुशित किया गया है बहुत ही इच्छा कोशिन है आश्र दीजेगा कमेंड किये क्या होगा है अजब की वेतरी कोशिन चलिए आंसर दीजेगा कोशिन के इंड्रा गांधी हवाय अड़ा कोचिन फ्रेष्ट केम्प गोड़ा या सर्दाबर्शिक बिश्व घंदू आरतिकं 20200 ने कहां पर आयत हुआ सिकागु में पेरेश में भुम्बई में लें लंदन कोश की नमबर 10 हैं अंसर दीजे, कामेंट करें कहां पर किया गया? तो यह की आ गया भारत भुम्बई में भारत में बुम्बई में की आ गया। तीक है इसका थीम थी थीम थी Prosperous Society Stronger Society लगी इसका जो था इसका एक ध्यान दीजेगा सबसे important चीज़ है 7th Annual World Hindu Economy Forum जो हुआ था वो हुआ था कहाँ पर हुआ था बुंबई में हुआ था ठीक है बुंबई में हुआ था इसकी जो थीम रहती वो important है समरद Society और मजबूद सोसाइटी समाज कहे उस परकार का इनकी थीम थी थीकि याफर इंग्लिश में कहिए Prosperous Society, Stronger Society यह ध्यान रखिएगा क्योंकि आप से थीम जो है पूछ ली जाती है तो थीम यहान रखिएगा यह थीम मैंने बता ही ती 20 अंतराश्टी मैच में तीन मैडन ओवर फैकने बाली भारती है क्रिकेटर बन गई है यानि कि कोई फीमेल है तो आपको यह बताने हर्मन प्रीतकौल जूलंग गुस्वामी पूनम यादव यादिप्ति सर्मा देखेए फ्रेंट्स कोईशन ऐसे भी आएगा आपको के 2019 में ऐसा क्या हुआ 2019 में आपको ऐसा कोईशन भी आथा 2019 में किस ने जो है टी 20 अंतराश्टी में तीन मैडल जो है डाले maiden over डाले आपको ये भी question पूछ सकता है या फिर directly पूछ सकता है तो आप दियान रखिएगा ऐसे भी question आते हैं question number 11 है तो यहाँ पर रहागा दिप्ती सर्मा इन्होंने तीन maiden over फैकने वाली पहली मही लावनी आगे अगला question करेंगे किस बाद तेन्ज के लागी ने उरिजन्टीना के विनस आर्ड्स में ATP Challenge Tsunamant में पुरस एकल किताब जीता है ATP Challenge Tsunamant में किसने एकल किताब जीता है तो ये सुमित नागल है सुमित नागल इनका ने नाम है क्या रहागा सुमितरों सुमित नागल ठीक है सुनी नहीं सुमित नागल ठीक है ऑप्षिन रहेगा बी यहां पर मैं थोड़ा जली बता रहा हूं ठीक है कोई बात नहीं है लेकिन आप आंसर करेंगे को उसके लिएगा बहारत और किस देश के बीच सुनिक तुसेन ने अभ्याज जिसका नाम है काज बाकी निवल एक्साइज और आपको करा दूँगा यहां पर अंधर करेंड किस के बीच में हुई काजिंद रूस कजागस्तान करगिस्तान अफगानिस्तान कजा कजागस्तान के साथ में की गई तीन अक्टूबर को की गई ती ठीक है और यह जो है पित्वारागर में की गई थी खांपर की गई थी पित्वारागर में की गई थी पित्वारगर में उत्तरा खंड में ठीक है उत्तरा खंड में की गई थी यूके आप कह सकते हैं उत्तरा खंड में की गई थी ठीक है अगला कोशिशन करें अगला कोशिशन कहा है अगला बहुत इंपॉर्ण इस को और इसका नाम है नायमी उसाका ऑप्शिन कहारे वैं नामी उसे का आप्शिन डी है इन्होंने two बार इन्हों बार ग्रेहन बीज़े विनर रहेगा दी अगे बढ़ेंगे अगला कोशिन देखें कौन सब बारती किर्केटर सो कौन से बार के किर्केटर ने सो टीट्वेंटी किर्केट या अंतराश्टी मैच खेलने वाला पहला बाड़ की बना है 2019 के अकॉर्डिंग देखे देखे 2019 की बात करें अगर आप मैच की बात करें तो मैच तो है तो ऐसा नहीं है कि तो पहला अगर बना है तो बहुत अच्छी बात है यहां पर ठीक है ओकि यहां पर आपसे 2019 भी आ सकता है या पर नहीं लगाएगा तो कोई भी दिखकत नहीं है तो आंसे दीजेगा कमेंट क्या रहेगा यहां पर ओके कि सो टीटवेंटी केलने वाला पहला भारते किरकेटर यह बनी है हरम हर्मन प्रीथ कौर कौन बनी हर्मन प्रीथ कौर आप्शिन नंबर भी रहेगा आगे एक लाकोशन पढ़ेंगे ऑके भारती वीमा बिन्हीं में और विकास प्राधीकरण यहने की इंस्वरेंस रेगु कि अद्यक्षिता में सीर्शक भीमा की उत्पादन संशना की समिक्षा की जाएगी तो किसके अद्यक्षिता में यह समिक्षा की जाएगी कोशन बहुत अच्छा है एक्जाम में आएगा तो यह देखे क्या है टी अल अलुमेला अप्शन आएगा आपका ए टी अल अलुमे जीता सिंगल मेंस टाइटल जो है किस ने जीता बहुत इच्छा कोशन है चीन ओपन जो टैनिस टूनेमेंट वो जीता है आंसरी जगा जी विजिंग में हुआ था टैनिस टूनेमेंट योगी तीन सेप्टेंबर से लेकर 6 अक्टूबर तक चला था यह जीता है डॉमेनिक थी आगे बढ़ेंगे अगला कोश्ण करेंगे बहुत इंटरस्टिंग कोश्ण है अटल इन्वेशन मिशन के तहत नीती आयोग और किसने एक और कोई आयोग है कर अगर जो है एक और आयोग है ने सेक तुरूप से यूथ को लैब यूथ को लैप यह एक नाम है जान दखिया ह यूद को लैब लाँच किया है जिसका उद्देश यूबा भारत ही है भारत में समाजिक उद्मिता और नवचार को तीवरता देना है या तीवरता प्रदान करना है किसके साथ में से लौन्च किया गया है तो चलिए और अच्छा कोशिन है अच्छा साय है तो यह किया है से शेकतराश्ट विकास और के साथ में कि कि यह है यूनाइटेड नेशन डवलप्मेंट प्रोग्राम ने जो है साथ मिलकर इसको सेक्ट रूप से इसको लॉंच किया है नीतियायों कोशिन पढ़ेंगे केंद्री है और देखिक सुरक्षाबल सी आई एस एप जम्मु कश्मीर के बगली हार हाइड्रोलैक्टिक पाउप प्लांट है किस नदी बना है सिंपल सी बात जो है जम्मु कश्मीर में वैंति है नदी कि सतलग भ्यास यहां पर हुआँ रहावी है चिनाब को अप्षिन में ठीक है चिनाब पर यह 300 जो है 300 जो है 300 मेगावाट की 3 हम टेगल PMAN है ठीक है और यहांपर इंप्रॉंट नहें बगलियार हाइड्र एलक्टिक पाइप प्लान यह फिर कहा है इसको राम बहान डिस्टिक में पढ़ता है इसको बगलियार डेम को जो बगलियार हैड्र पाउरप्वाइंट भी आप कह सकते हैं आगे बढ़ेंगे क्ला कोशिन पढ़ेंगे क्या है आपको निमलिकित में से किस सहर में भारत का पहला इवेस्ट क्लिनिक किया गया क यहां पर किया गया था बहुत इंपॉर्च है यहां पर आपको कि लिनिक लगा पर यहां पर पीला ऐसा यहां पर अगला कोशन देखिए ओके निम्लेकित में से किस हॉलिवड अभी नेत्रा अभी नेत्री को स्वधेशी लोगों के लिए यूनेसको सद्वामना राजदूत की बात करें कि नाम का उनको नामित किया गया तो यह आपको यह बताना है गुडविल एम्विस्टर है यह ठीक है यूनेस अपेरिका यहां पर आप्शिन रहेगा क्या आप्शिन हम अभी यलिच्या अपेरिका यह की कुट्बिल एम्वेजटर है यूनेसको की ठीक है यूनेसको सद्वामना राजदूत है ठीक है ध्यान दीजी का इंपॉर्टन कोशन अगला कोशन देखिए सेंट तो सेंड ने अभ्यास नामो नई सोरी नुमाडिक अलिफेंट जो है 14 जो 14 है तीक है 5 अक्टूबर 2019 को सुरूख हुआ यह किन दो देशों में किया गया बहुत अच्छा कोशन है अभ्यास यह नामोडिक अलिफेंट 14 संसकरन था इसका यह किन दो देशों के बीच हुआ यह हुआ भारत और किस के बीच में हुआ चले आंसर दीजे भात और मंगोलिया के बीच में हुआ पांच अक्टूबर से लेकर यह चला कब तक चला 18 अक्टूबर तक चला ठीक है मंगोली आंसर रहेगा option number D यहां पर रहेगा अगला कोशन करेंगा अगला कोशन क्या है निमलेकित मैसे किस नुवाग जोकोविच ने ठीक है किस में जीता है नुवाग जोकोविच ने जीता है option क्या है बही option है आपर C नुवाग जोकोविच ने अगला कोशन पढ़ेंगे निमलेकित मैसे किस बैंक ने यूकैस एक डिजिटल प्रोडक्ट का सुवारम किया जो ग्राक को डेवेट काड का उपयोग किये बिना मॉबाइल बैंकिंग के मादिम से ATM से पैसे निकाल ले मैं सक्षम बनाएगा केंदा बैंक है बैंक ऑफ इंडिया है यूनेसको बैंक है यूको बैंक है या फिर कहें बैंक ऑफ बड़ोदा है कोशी निमबर 24 या आंसर दीजिएगा कमेंट यह रहाए यूको बैंक कहां रहाए यूको बैंक करेंगा डिटर लॉकर रहने पीस इसने लांच की है अगला कोशिन पढ़ेंगे अगला कोशिन क्या है यहां पर प्रतेग बर्स में से किस तारिको बिश्व सिक्षक दिवस में आया था बहुत सिंपल कोशिन है आंसर यह कब मना जाता है थीम तीस साल की दियान दखिये आती है एक्जाम में यंग इंडिया सरी यंग टीचर्स दा फीचर ऑफ प्रोफेशन यंग टीचर्स दा फीचर ऑफ प्रोफेशन यह थीम तीस साल की और यह बना जाता है हर साल कब मना जाता है 5 अक्टूबर को कब मना basketball association भात में पहली बार floating basketball कोट लाया है आपको ये बताना है ये कहाँ पर इस्तित है बहुत अच्छा कोशन है important है मुंबई में है मुंबई महाराश्ट में है और ये बांदरा वरली जो है इसी link पर ये आपको मिल जाएगा floating एक तरीके floating basketball जो है यहाँ पर मनाया गया है ठीक है option क्या रहेगा यहाँ पर भी रहेगा ये पता होने ये बहुत important question है exam में आएगा ये आएगा अगले question पढ़ेंगे निमलेकित में से किस राज्य सरकार ने लोगों पर केंद्रित सासन बनाने हेतू M.O. सरकार M.O. सरकार program सुरू किया है किस राज्य सरकार ने किया आंदर पदेश करना टक जहरकन उडीशा किस ने ये किया है answer दीजेगा comment करेगा तो ये किया है उडीशा सरकार ने और उडीशा सरकार कि CM पता होने चाहिए कि मुख्यमंत्री कौन है तो नवीन पतनायक है important question है answer रहेगा उडीशा अगला question है निम लेकित में से किस राज्य के परटक विवागने अपने 11 शहरों में एक महिने के City Walk Festival का आज़न किया बहुत simple question था आज़न दीजेगा ये रहेगा ग्वाइलर था पन्ना बिदीशा खजराओ ठीक है चंदेरी जौलपूर और भुरानपूर और ओर्चा ठीक है ये 12 यहाँ पर शहर थे सोरी 12 नहीं थे 11 शहर थे 12 अक्टूबर से लेकर 11 अक्टूबर थे ये चला ये महस्थ चला और फैन इंपॉर्टन कोशिन है एक्जाम में पूछाए सकता है ओके कहा है मदप्रदिस में किया गा है ठीक है ऑप्शन है आएगा मदप्रदिस ठीक है अगला कोशिन पढ़ेंगे निम्लेकत में से किस तारिक को बिश्व प्रवासी पक्षी दिवस जो है मनाया था आंसर दिना है वर्ल्ड माईग्रेट्री वर्ड डे जो है मनाया था कब मनाया था इसके दिए की थीम दियान दखेगा थीम बहुत इंपॉर्टन है प्रोटेक्ट वर्ट्स बीदा सॉलूशन टू प्लास्टिक पॉलूशन धान दिजगा इंपॉर्टन है प्रोटेक्ट वर्ट्स ओके बीदा सॉलूशन टू प्लास्टिक पॉलूशन ये लिख लीजगा ठीक है लिख लीजगा इंपॉर्टन है इस कोशन का आंसर हैगा 12 अक्टूबर सेमी फाइनल हारने के बाद 51 किलोग्राम बर मैं कांस बदक के लिए समझता किया यह किस दिस मैं आज़त किया गया था यह मुक्यवाजी की जो प्रदिवक्ता थी वो कहां पर आज़त की गई थी आंतर देजिगा तो यह कहां पर की गई थी यह है रूस में की गई थी खाबर की गई थी रूस में की गई थी उलान उदे में ठीक है उलान उदे करके इन्होंने यहां पर यह है यह की गई थी ओके आप्शन क्या रहेगा आप्शन रहेगा ए रूस ठीक है अगला कोशन करेंगे C40 World Mayor Summit ठीक है C40 World Mayor Summit 2019 किस सहर में आईद किया गया था किस सहर में आईद किया यह आपके लिए कोशन है इंपॉर्टन है एक्जाम में यहीं से कोशन बनेंगे तो आंसर दीज़ेगा यह 9 अक्टूबर से लेका 12 अक्टूबर तक की गई थी कोपेन हेग में कोपेन हेग कहाँ पर लिखा है कोपेन हेग डेनमार्क कोपेन हेग डेनमार्क में यह किया गए option आएगा B यहाँ पर ठीक है option B रहाएगा भई option B ठीक है आगे बढ़ेंगे अगर दरकूशन करेंगे कौन नोबल सांधी पुरसका 2019 का बेता है नोबल पुरसकार 2019 का बेता कौन है आँसर दीजेगा इनमें से कौन रहेगा देखे अभी कुछ नोबल पुरसकार सांधी के और अगल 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 नोबल पुरसकार जो है आपको पता है के दिएगा है लेकिन फ्रेंट अभी उनकी बात नहीं करेंगे अभी अहमद अली अभी अहमद अली को दिया गया ठीक है ऑप्शन में था ऑप्शन निमबर सी है ठीक है अगला कोशन प्रदार मंत्री नेंद मोधी और चीनी रास्ट पती स्री शी जिंबिंग के बीच दूसरे अनपचारिक सिकार सम्मीलन के दोरां दोनों नेताओं ने चीन के चीन के और किस मतलब किस जगह की है और फूजियान प्रांथ के बीच एक सिस्टर टेस्ट लिंक इस्तापित करने के लिए सहमेती जताई है तो किस चगह की आपको सेहर का नाम बता रहा है तो यह तमिल नाडू और फूजियान में जो है इन्फॉर्मल समिट जो है हुई वह 11 और 12 अक्टूबर कोई थी तो यहाँ पर होगा कोशन का अंसर है का तमिल नाडू ठीक है और कोशन का अप्शन इसी रहा है यहाँ पर तमिल नाडू ठीक है अगला कोशन पढ़ेंगे नेम लेकेट पर से कौन भारतिय केरिकेटर कंट्रोल बोर्ड बी सी सी आई का नया अद्यक्ष होगा कौन होगा सवरगांगली राहूल तरवडिया जे शहा कोशन नंबर 34 यह साथ तो पता नहीं वही आंतर दीका 34 का क्या रहेगा सवरगांगली क्या रहेगा सवरगांगली सभी को पता है कोशन नंबर बी ठीक है उस देश का नाम बताएं जहां तूफान हगीविस हगीविस ने दस तक दिया 250 किलमीटर परती कहंटे गयती से जो है इनों रखता है जो है पगभी और इसके कान जो है गंबीर बाल और कंभूस कल जहाप कहांपर हुए है तो आंसर कमेंट करना यह कहांपर आया है फिलिपीन में ताइवान में जापन में और और आस्त्रेलिया कोशन नम्हें थर्टी-फॉर है यह आया था जापान में रहाएगा तिक है कह रहेगा ऑप्शन नम्र थी ठीक है अगला कोशन पढ़ेंगे आवास और सहरी मामलों के राज्यमंती स्री हरपीत हरदीब एस पूरी द्वारा सरकार कालोनियों में प्रेवरेंश सर्लक्षन के लिए सुरू किये गए मोबाइल एक का नाम इस मुवाइल एप का नाम बताना, आंसर कमेंट करिएगा क्या रहाएगा, कुशन में, आपशन A, B, C, D, यहापर है, तो A, B, C, D, है, उसके बाद लेखा है, ठीक है, तिले आंसर दिएगा, तो चुशन नमर 36 है, कुशन नमर 36 आंसर दिजिगा, M हरयाली कह रहाएगा M हरयाली option number B रहाएगा M हरयाली यहाँ पर रहाएगा M हरयाली अगला कोशे How to avoid a climate disaster the solution we have and the breakthrough we need इस नाम की पुस्तक जो है इसकी लेख़क का नाम बताना जिसने promotion 2020 में इसका किया है question बहुत अच्छा है इस book का आपको नाम बता पड़ गया लेकिन इसके writer का नाम बताना है तो इसका writer का नाम तो आप देखि book नहीं है यह लेकिन book आएगी लेकिन आप देखिए आपको जुन 2020 में जो है book आएगी लेकिन इसकी book का जो title आपको जो है मिल गया है how to how to avoid climate disaster the solution we have and the breakthrough we need तो इस question का answer रहेगा क्या रहेगा question का answer रहेगा option का क्या रहेगा यह रहेगा यह रहेगा बिल गेट्स question option number C अगला question उस बार ते सुटलर का नाम बताएं जिसने नीदरलेंड एलमर में डच ओपन पुरस एकल का खिताब जीत कर अपना पहला बी एम एफ बिश्व टूर किताब जीता question number 38 है answer दीजेगा comment करेगा क्या रहेगा question number 38 इनका नाम है लक्ष शेन 18 एर ओल्ड है यह और यह कहां से अलमूरा से है ठीक है अलमूरा से है और उनने जो है यह जीता है ठीक है जापान के यूंग सुक ठीक है यूंग सुक से यह यूंग सुक को जो हरा कर जीता है question का option रहेगा दी अगला question पढ़ेंगे सिमोन वाइल्स ने किस खेल में सरवदिक बिश्व पदक जीतने का record तोड़ा है question number 39 answer दीजेगा comment करेगा सिमोन वाइल्स ने 25 वर्ल्ड जो है वर्ल्ड मेडल जो है जीते हैं सरवदिक बिश्व पदल कीते हैं जिसमें किसमें जीते हैं जीमनास्टिक में जीते हैं किसमें जीमनास्टिक में जीते हैं कितने जीते हैं टोटल में जीते हैं 25 विस्व वर्ल्ड रिकॉर्ड है ठीक है क्या वर्ल्ट रिकॉर्ड ये हैं Gymnastic ऑप्शन आएगा बी Gymnastic में ठीक है ऑके Gymnastic गीते हैं जब 25 वर्ल्ड मेडल सावब पशभए पदक गीते हैं उन मेंसे ऐर बात करें तो 19 गूल्ड मेडल है कितने 19 गूल्ड मेडल हैं और ये महिला हैं लेकिन इसकी बात करें किसी भी जेंडर में फीमेल हो या मेल हो दोना में इन्होंने सब्सक्राइब जो है पदक जीते हैं अगला कोशिन फोटी नमबर कोशिन है दस से बारा जून 22 तक आजित होने वाली चालीस भी जी सेवन सिकर संबिलन बैठक जो है वो कहां पर हुई कोशिन नमबर फोटी अंसर दीजेगा कमेंट करिए ये कहां पर हुई है तो यह हुई है यूएसे में ठीक है दस से लेकर बारा जून 22 बीस में हुई यूएसे में हुई और इसमें कौन कौन से देश आते है कनाडा फ्रांच जर्मनी इटली चापान यूनाय तो एक तो राज अमेरिका को operates यूर्व पया हुआ ठीक है गला कोईशन आएगा निम लेकित में से किस बारती अध्यों की पती को बिश्वेस बात संग के अध्यक्षिता के रूप में नियुक्त किया गया अभी तक की वीडियो अच्छे लेकिते फ्रेंट्स और लाइक को शेयर कर दीजेगा कोईशन नंबर इंपॉर्टन है देखिए अगर बात करें हम 45 बार जो है जिगर संबिलन था जो की 24 अगस्त तक चलाता देरनीस को वो वरिस्टिक अगला कुशिन इसकाां से दीजेगा कमेंट करिए कोशिन नंबर 41 इमलेकत में से किस बार ते हो दिक पती को बिश्व इस पास संग का अदेश की रुपए निख्त किया कुशिन नंबर 41 जलीसा आटसर दीजेगा इसका आउंसर है सजल जंदल सजल सजजन जंदल सजजन जंदल ठीक है कहला सजजन जंदल अगला गोशिन रभी संकल पिशाद दौरा पहली मैटी स्टार्ट अप मैटी स्टार्ट अप कितनी भाशां में समर्थन करेगा मतल refresh भी अप में आप कितनी भाषा है उपयोग हो सकती आंसर दीजेगा कमेंट करियेगा देखे तो आंसर दीजेगा कुश्य नंबर बताएगा क्या होगा इसमें पहले दस भासा आए थी अब तीन अत्रिक भासा और जुड़ गई हैं तो तीन अत्रिक भासा कौं कौन सी हैं रहेगा अगला कुछे केंद्री स्वास्त परिवावा के लियान मंत्री डॉक्टर हर्श्वदर ने अपने सताब दी समारों के उपलक्ष में किन संस्तानों की डांत टिकेट जारी की कोशिन नमबर 43 है आंसर दीजेगा यह नहीं नहीं कि यूनियन मिनिस्टर फॉर हैल्थ औ यहां पर आगा सी राश्ट्री पुशन संस्तान की एन आ एन आई ए जो हैदराबाद में ठीक है उसका जो है इसके उपलक्ष में तो इसका कि इसके टिकेट जारी किया ओके तो यहां पर कोया ओप्षिन रहेगा आप पर रहेगा ऑप्षिन नमबर 1191 इंटरपॉल महसवा की मेजवानी करेगा कोशिन नमबर फूटीफोर बहुत बीहद इंपॉर्टन कोशिन है अंसर दीज़ेगा कमेंट करिए भारत इसका आंशर यहां वह gatherings कैन Mid इंटरपूल की जो है मेजवानी करेगा कोशन नमबर 44 आप्शन आएगा B अगला कोशन उस गलेशर का नाम बताना है ज़िए भारत सरकार ने पहली बार प्रटन के लिए खोला है प्रटन के लिए खोला है बहुत इंपॉर्टन कोशन है सियाचीन सबसे उचा जो है युद इस्तल है यहाँ पर भारत का जो है कबजा है और इंपॉर्टन कोशन भी आता है कि सबसे उचा जो है आ चुका है सबसे उचा जो है युद इस्तल पर किसका कबजा है तो भारत का है और यो कि सियाचीन है चली इस question का अंत तो हमें में लगया है सियाचीन होगा लेकिन Glacier का नाम बताना है सियाचीन के भारत के सरकान नजए पहली वार ये परटन के लिए खोला है कि ये दुनिया का सबसे उच्छा युद्ध चेतर है ये पता है ये में लेकि पूर्व में कारा कॉरम रेंज पहस्तित है का अबर कारा कॉरम रेंज पहस्तित है और ये रहेगा सियाचीन Glacier option number कह रहेगा अगले question पढ़ेंगे कह रहा है का भात में भूक और कोपोशन के खिलाब जागरुकता बढ़ाने और कदम उठाने के लिए स्वेक्त राश्ट बिश्व खाद कारेकरम WFP द्वारा सुरू किये गए बिग्यापन अवियान का सीशक क्या है question number आपको बताना है question number 46 है इसका सीशक क्या है feed our future feed our future से तो राश्ट बिश्व खाद का मुख्या लगर बात करें तो यह रोम और इटली में है तो यहां आपर आंसर आएगा feed our future question number feed our future question number आपका 46 option बनाएगा अगर आपसे पूछ लिए जाए WFP का मुख्या लग कहा है तो यह रोम में है question number आएगा question number 47 seven ने किस देश ने सो लोमन दीप समू मैं संपून तुलागी दीप को पट्टे पर देने के लिए एक समझोते पर अस्थाक्चर किया है यह option answer आना चाहिए comment करेगा important question है बस जादा जानकर आपको इतनी रखनी है कि किसको पट्टे पर दिया है किस देश ने अस्थाक्चर किया तो यह किया है चीन ने option आगर दीए bridital national solving technology people people problem नामक जो पुस्तक्व है उसमें निम्लकित मैसे इसके दौरा लेकिए यह पुस्तक IJC सेकर के दौरा रतन टाटा के दौरा रूपा पुरुसुत्तम जबम दौरा A and B दोनो के दौरा question number 14 ना है कह यहाँ पर ANC दौनों आएगा यहां पर आने की ए जाने की ए एंज चंदर सेकर और सी रूपा पुश्वत तन दोरा ठीक है तो बिजिटल नेशनल सॉल्विंग टेकनोलोजी पीपल प्रॉलम यह जो है नोरा के दोरा लिखी गई है और आज का लास्ट कोशिन है देखिए अकर आज से पूछ ले एंज चैर्मेन है यहां के किसके टाटा के ठीक है टाटा संस के किसे टाटा संस के ध्यान देखिए कोशिन नंबर आएगा 50 और 50 का अंसर आने आप लोगों को 21 अप्टूबर देश को रक्षामंत्री सी रामनात ने लग्दात में करनाल चेवांग रिंग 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 सेतु का सब्सक्राइब करने की बात बैल का आई करना तो उसे दवा दीजेगा वीडियो पसंदाई तो लाइक करिएगा और इसे वीडियो देखने के लिए सबस्क्राइब करिएगा और बेल काई के जुल दोएगा थैंकियो फिर ने वाचिक इस वीडियो बैस रब एक्जाम के लिए आपके रिजल के लिए